दोस्तों नमस्कार। haryana congress के अंदर सत्ता संघर्ष की बातें बहुत पुरानी हैं। haryana congress के अंदर गुटबाजी बहुत पुरानी है। हालांकि राजनीतिक दलों में गुटबाजी कोई बड़ी बात नहीं है, तमाम राजनीतिक दलों के अंदर ये प्रतिस्पर्धा होती है। और अगर मैं ये कह दूं केवल राजनीतिक दल ही नहीं, चाहे कोई बड़े संस्थान हो, बड़े परिवार हो, उन सभी के बीच ये प्रतिस्पर्धा रहा करती है कि पहली पंक्ति में कौन रहेगा, यानी कि सत्ता के नज़दीक कौन रहेगा, सत्ता पर काबिज कौन होगा। तो haryana के अंदर भी जो congress के तमाम नेता हैं, अगर उनके अंदर है तो कोई बहुत बड़ी बात भी नहीं है। congress के नेताओं के बीच ये जो चलता है सब कुछ, खासकर सत्ता के लिए, और जो गुटबाजी की बात आती है, इसको लेकर congress का आला कमान हमेशा गंभीर रहा है, सक्रिय भी रहा है। और इसका आप कुछ यूं माने कि अभी 26 तारीख को, 26 जून को जब बैठक हुई congress की, राहुल गांधी और मल्लिकार्जुन खड़गे ने जो बैठक ली, जिसमें केसी वेणुगोपाल और deepakbabaria भी मौजूद रहे, जिस बैठक के अंदर bhupindersinghhooda और चौधरी उदय भान जो haryana congress अध्यक्ष हैं वो भी मौजूद रहे, जिस बैठक में kumari selja भी थी और haryana के तमाम नेता थे, उस बैठक के अंदर राहुल गांधी के जो संदेश थे, राहुल गांधी की जो बातें थी, वो बहुत दूर तक का संदेश देने वाली थी। मैं आपको बताऊं, जो मैंने आपसे कहा कि congress के अंदर सत्ता को लेकर के विभिन्न गुटों में संघर्ष नॉर्मल बात है और सामान्य सी बात है, हुआ भी करता है। उस बैठक के अंदर अगर मैं ये कहूं कि राहुल गांधी ने ना तो भूपेंद्र सिंह हुड्डा जी को खुश किया बहुत ज्यादा और ना ही उन्होंने kumari selja को बहुत निराश किया। उस बैठक के अंदर भूपेंद्र सिंह हुड्डा और सैलजा की मौजूदगी में, क्योंकि रणदीप सिंह सुरजेवाला बैठक में नहीं थे, उस बैठक के अंदर राहुल गांधी ने एक संदेश तो बड़ा स्पष्ट कर दिया कि पार्टी के साथ में, यानी कि जो congress के साथ में कोई छल करेगा तो वो बर्दाश्त बिल्कुल नहीं है। दूसरा संदेश ये दे दिया कि अगर किसी को कोई दिक्कत है तो वो भले ही पार्टी छोड़कर चला जाए। ये बात थी किरण चौधरी के बारे में। किरण चौधरी congress party छोड़कर गई, उनके बारे में जब बात आई तो सीधे-सीधे राहुल गांधी का ये संदेश था कि उनके बारे में कोई बात नहीं करनी और जिनका मन ना लग रहा हो वो भी चले जाएं भले ही। तीसरी बात एक और थी कि congress party में टिकटें कैसी बटी लोकसभा चुनाव को लेकर, इसमें वाक युद्ध था, वाक युद्ध चल रहा था kumari selja गुट में और हुड्डा गुट में।
तो उसके अंदर राहुल गांधी जी ने यह कह दिया कि congress ने पूरे देश के अंदर हरियाणा में सबसे बेहतरीन प्रदर्शन किया। पांच सीटें जीतने को लेकर के पार्टी के तमाम नेताओं की पीठ थपथपाई और यह भी कहा कि आपने सैंतालीस परसेंट वोट शेयर लेकर के गजब कर दिया। यानी कि वहां भी जो राहुल गांधी का था कि अगर कहीं ये बात चल रही थी कि टिकटें सही नहीं बटी, तो उसको भी लेकर के राहुल गांधी ने इग्नोर कर दिया, संदेश सीधा दे दिया कि विधानसभा चुनाव पर ध्यान रखें, सत्तर सीटें चाहिए, हरियाणा में सत्तर सीट आनी चाहिए। जो बात सीटों की भारतीय जनता पार्टी के लोग अब तक करते रहे हैं वो राहुल गांधी ने कर दी, सत्तर सीटों के कह करके। दूसरी बात, उस बैठक के अंदर एक महत्वपूर्ण बात एक और भी थी दोस्तों। पूर्व मुख्यमंत्री भूपेंद्र सिंह हुड्डा ने बताते हैं उस बैठक में कहा कि मेरा आखिरी चुनाव है, तो राहुल जी ने कह दिया कि ये तो बहुत से नेता कहा करते हैं मेरा आखिरी चुनाव है, और उसमें हंस करके उस बात को टाल दिया। जब कुमारी सैलजा की बात आई, जो कुमारी सैलजा के बारे में मैंने आपसे पहले कहा कि वो जो वाक युद्ध था टिकटों को लेकर के, उसमें पीठ थपथपा दी भूपेंद्र सिंह हुड्डा और दीपेंद्र हुड्डा की, क्योंकि दीपेंद्र हुड्डा पूरे हरियाणा में सबसे ज्यादा मतों के अंतर से चुनाव जीते हैं, तो ये भी जिक्र कर दिया। अब बात यह है कि राहुल गांधी के संदेश के मायने क्या हैं। राहुल गांधी ने जो ये कहा कि हमने हरियाणा में बेहतर प्रदर्शन किया, तो क्या ये संजीवनी भूपेंद्र सिंह हुड्डा जी के लिए दी? अगर राहुल गांधी ने ये कहा कि सैंतालीस परसेंट वोट शेयर और पांच लोकसभा की सीट जीतकर congress ने पूरे देश के अंदर हरियाणा में बेहतरीन प्रदर्शन किया, तो ये पूरे प्रदेश congress नेतृत्व की पीठ थपथपाई। लेकिन अगर ये कह दिया कि जब भूपेंद्र सिंह हुड्डा साहब ने कहा कि उनका आखिरी चुनाव है, फिर उस पर राहुल गांधी का ये कहना कि बहुत से नेता कहा करते हैं, इस बात को केवल क्या हंसी मजाक के तौर पर लिया जाए, कहावत उदाहरण के तौर पर लिया जाए, या इस बात के कोई सियासी मायने हैं? ये राजनीतिक लोगों के बीच चर्चा का विषय है। राजनीतिक लोग इस पर चर्चा कर रहे हैं कि आखिर राहुल गांधी ने ऐसा क्यों कहा। अब आपको बताएं कि हरियाणा प्रदेश के अंदर जो congress की आज की वर्तमान की स्थिति है, अगर उसको कुछ ये मान लें कि congress का मायने भूपेंद्र सिंह हुड्डा हो चुका है हरियाणा के अंदर, यह बात congress छोड़ने वाली किरण चौधरी भी जाते जाते कह गई। इस बात को भारतीय जनता पार्टी के लोग भी कह रहे हैं कि congress में तो बापू बेटे की बात वो कहते हैं। congress की इस जो वर्तमान नेतृत्व को लेकर के पिछले दिनों बैठक हुई थी तेईस जून को रोहतक में भारतीय जनता पार्टी की, और जो उसमें त्रिपुरा के पूर्व मुख्यमंत्री और हरियाणा भाजपा के जो चुनाव सह प्रभारी हैं विप्लव कुमार देव, उनका जो भाषण था वो पूरी तरह केंद्रित था भूपेंद्र हुड्डा और दीपेंद्र हुड्डा को लेकर। इसलिए मैं कह रहा हूं, अगर इस बात की हम चर्चा कर ले राजनीतिक गलियारे में, तो चाहे कोई भी नेता किसी पार्टी को छोड़कर अगर congress में जा रहा है तो फिर वो भूपेंद्र सिंह हुड्डा के नेतृत्व में जाता है। इसलिए मैं कह रहा हूं कि congress का मायने haryana में भूपेंद्र सिंह हुड्डा हो चुका है। तो कारण में आप ये ढूंढ सकते हैं कि भूपेंद्र सिंह खुद haryana congress के विधायक दल के नेता हैं। haryana congress विधायक दल के उपनेता आफ्ताब अहमद भूपेंद्र सिंह हुड्डा के बहुत नज़दीक हैं। haryana congress के प्रदेश अध्यक्ष चौधरी उदयभान भूपेंद्र सिंह हुड्डा के बहुत नज़दीक हैं। haryana congress के प्रभारी deepakbabaria भूपेंद्र सिंह हुड्डा के बहुत नज़दीक हैं। haryana के जो congress के वर्तमान में जो उनतीस एमएलए हैं, टेक्निकल रूप से तो उनतीस है, वैसे अट्ठाईस ही हैं, क्योंकि किरण चौधरी छोड़ चुकी हैं पार्टी, विधानसभा से इस्तीफा अभी दिया नहीं है। तो उनतीस एमएलए congress के टेक्निकल माने जाएंगे और वैसे अट्ठाईस एमएलए हैं। वरुण मुलाना का क्योंकि लोकसभा सदस्य मेंबर पार्लियामेंट बनने के बाद रिजाइन हो गया। जो बाकी बचे हुए अट्ठाईस विधायक हैं उनके अंदर आप माने तो बहुत बड़ी संख्या, यानी कि अट्ठाईस में से पच्चीस विधायक तो कम से कम केवल भूपेंद्र सिंह हुड्डा के समर्थक हैं। इस लिहाज से congress के अंदर जो दिखता है वो ये दिखता है कि भूपेंद्र सिंह हुड्डा सबसे प्रभावशाली हैं, चाहे वो सीएलपी लीडर हो, डिप्टी सीएलपी लीडर हो, प्रदेश अध्यक्ष हो, प्रदेश प्रभारी हो, प्रदेश के विधायक हो, यूथ के अध्यक्ष हो, ये सभी हुड्डा साहब के साथ में खड़े दिखाई देते हैं। और फिर भूपेंद्र सिंह हुड्डा पूरे haryana के अंदर घूम घूम करके आजकल दौरे कर रहे हैं। अगर लोकसभा चुनाव की बात मैं आपसे कर लूं तो लोकसभा चुनाव में पूरे haryana प्रदेश भर में जो नेता घूमा केवल सिरसा की लोकसभा को छोड़कर, तो फिर वो भूपेंद्र सिंह हुड्डा थे। चाहे अंबाला हो, चाहे फरीदाबाद हो, चाहे हिसार हो, चाहे कुरुक्षेत्र हो, चाहे रोहतक हो, चाहे गुरुग्राम हो, सभी लोकसभा सीटों पर भूपेंद्र सिंह हुड्डा के चुनावी दौरे हुए। अगर सेंटर के नेताओं के अलावा जो haryana के नेता की डिमांड रही तो वो भूपेंद्र सिंह हुड्डा की रही। इन सब लिहाज से भूपेंद्र सिंह हुड्डा प्रभावशाली हैं। और भूपेंद्र सिंह हुड्डा जो अपनी उम्र के उस दौर पर भी हैं जिसलिए उन्होंने कह दिया होगा कि मेरा ये आखिरी चुनाव है। और भूपेंद्र सिंह हुड्डा कई बार अपनी चुनावी सभाओं में कहते हैं कि एक टक्कर लेने का मन है, इसका मतलब वो खुद ही बता देते हैं कि वो congress की तरफ से चेहरा है। टिकट वितरण को लेकर के जो सब कुछ काम चलेगा उसमें भी राजनीतिक लोग ये मानते हैं कि भूपेंद्र सिंह हुड्डा की ज्यादा चलेगी। इन सब लिहाज से। लेकिन राहुल गांधी ने जो कहा, सीधे सीधे जो संदेश नहीं दिया, मायने उसके भी हैं। राहुल गांधी ने congress जनों को एक संदेश तो दे दिया कि उनका जो चुनाव मैदान में उतरने के बाद दिखे वो सबका चेहरा एक सा दिखे, सब ये दिखे कि सब congress के लिए वोट मांग रहे हैं और सब हाथ के निशान के लिए वोट मांग रहे हैं। ये राहुल गांधी के संदेश थे।
वैसे आपको क्या लगता है, क्योंकि बहुत जल्दी चुनाव घोषित हो जाएगा आने वाले तीन महीने के अंदर, और चुनाव के लिए टिकट वितरण, टिकट कमेटियां, ये सबकी तैयारियां शुरू हैं। आपको क्या लगता है कि haryana congress के अंदर कितने प्रभावशाली और रहेंगे भूपेंद्र सिंह हुड्डा? क्या haryana congress भूपेंद्र सिंह हुड्डा को, जैसे नायब सिंह सैनी को चेहरा बना दिया भाजपा ने, तो क्या congress भी किसी चेहरे को आगे लड़के चुनाव लड़ेगी और या सामूहिक नेतृत्व में चुनाव लड़ा जाएगा? वही सवाल आपसे एक बार फिर कि haryana की चुनावी स्थिति कैसी रहेगी, congress और भाजपा में मुकाबला कैसा होगा, कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताएं। जुड़े रहें हमारे साथ, देखते रहें Desh Rojana.
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए देखते रहिए Desh Rojana का यूट्यूब चैनल। सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही Desh Rojana की खबरें सबसे पहले देखने के लिए प्रेस कीजिए बेल आइकन।